नमस्कार बोलो जिन्दगे में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हूँ मैं मावैसु दिवी सिवा समति द्वारा एक क्यावेंजरों का एक एक विवा ऐसा भी और हमारे साथ हैं वो सचीन तनुलगर के वो सबसे बरे फैन जिनके आज पूरे दुनिया में भी फैन बन ग मार्च को जो आयोजन पहली बार गांधी मैदान में किये गए थे तो मुझे बहुत खुशी हुई लेकिन बहुत सारे टूर होने की वज़ा से मैं हर साल माता वैसुनोदेवी सेवा समीति की तरफ से हर साल ये साधी की जोड़े होते हैं लेकिन हर समय तो नहीं पहुँच लेकिन संजोग इस वार ये हुई कि टीम इंडिया ने टीट्वेंटी वलक अउस्ट्रेलिया और अमेरिका और वेस्ट इंडिज में जीती और टीम के साथ आगवन हुई तो इस दोड़ान मुझे स्वभाग मिला कि मैं 2012 को रिपीट करूं तो हमें मुके सासारिया जी से ब मुझे भी स्वभाग मिला कि 2012 के बाद मा वैस्णो देवी सेवा समिती के लिए तिरंगा लाडा हूं और मैं संजोग ये भी खाता हूं कि जो रोहिच सर्मा जी ने बिनिंग मतलब जीतने के बाद जो तिरंगा लाडा है वो तिरंगा और डंडे आज मेरे पास है उसको भी वह पर्चम आज में लाडा हूंगा जंडा गार देना तो परते शुरूप से जो है रोहिच जिने वहां जंडा गार दिया था वह जंडा मेरे बैग में है और वह जंडा मैं लेकर आया हो आज वह भी तिरंगा लाडा आएंगे मैं चाहता हूं वह जंडा आज हमारे जो रोहिच सर्मा जी ने बाड़ा बड़ोस की धर्ती पे गारे थे और मुझे भी सवभागे कहें तो यह इवेंट खत्म मतलब प्रेजिटेशन खत्म होने के बाद यह जंडा हमारे अमेरिकन फ्रेंड के थे उन्होंने मुझे गिफ्ट की और वह मैंने अपने भारत में लेके आ गए तो यह वही जंडा है जिस जंडे को इस 2020 वर्ल्ड कप ने भारत में भारत ने वहां गार दिया था रोहिच शर्मा ने गारा था और वह जंडा गिफ्ट और तोफे के तरफ पे हमारे बिहार के मिट्टी के शुधिर को मिला और शुधिर यह जंडा आज मावै जिए